नमस्कार दोस्तों, welcome to PK Classes. दोस्तों आज देखेंगे Classification of computers, कंप्यूटर के प्रकार। सब्जेक्ट आपका बेसिक कंप्यूटर इंजीनियरिंग। तो दोस्तों सबसे पहले कंप्यूटर क्या है, आप सभी जानते हैं कंप्यूटर क्या होता है। Computer is a electronic device और machines which store data and perform different operations या task that is provided to it. Means इसके लिए जो भी टास्क या जो भी ऑपरेशंस हम इनपुट के रूप में देते हैं या कोई भी मैथमेटिकल कैलकुलेशंस हमको करना है तो ये हमारा सभी परफॉर्म कर सकते हैं हम किससे, कंप्यूटर की हेल्प से। तो कंप्यूटर क्या है, एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है। अब कंप्यूटर का जो क्लासिफिकेशन है, कंप्यूटर के जो प्रकार हैं, वो बेसिकली हमारे दो प्रकार के कंप्यूटर्स होते हैं। एक तो साइज के आधार पे होते हैं और एक होता है डेटा हैंडलिंग के बेसिस पर। साइज एंड डेटा हैंडलिंग, इन दो बेसिस पर कंप्यूटर को अक्सर हमारा जो वर्गीकरण है या कंप्यूटर के प्रकार हैं उनको रिप्रेजेंट किया जाता है। यदि हम थर्ड बात तीसरा पॉइंट लें तो तीसरा आपका functionality के बेसिस पे भी हम कंप्यूटर को बता सकते हैं कि भाई वर्क स्टेशन होता है, सर्वर होता है या आपका एम्बेडेड कंप्यूटर होता है। ठीक, तो here classifications of computer on the base of size and data handling. यहां पे हम दो पॉइंट के बेसिस पर अधिक फोकस करेंगे, जिसमें आपका एक तो है बेस्ड ऑन size. Size के आधार पर जो कंप्यूटर्स आते हैं वो आपके super computer, mainframe computer, mini computer and micro computer. ये चार प्रकार के कंप्यूटर हैं जो कि साइज के आधार पर आपको देखने के लिए मिलेंगे। इसके बाद जो आपका सेकंड है बेस्ड ऑन डेटा हैंडलिंग। यदि हम डेटा हैंडलिंग के बेसिस पर कंप्यूटर की बात करेंगे तो analogue, digital and hybrid computers market में उपलब्ध होते हैं। इसके बाद आपका थर्ड आपका पॉइंट होता है on the basis of functionality. Functionality या पर्पज, इसके बेसिस पे बात करें तो server, work station and embedded computer, ये भी हमारे कंप्यूटर्स के ही प्रकार कहलाते हैं। तो अब हम इसको डिस्क्रिप्शन देखेंगे कि कौन सा कंप्यूटर किस प्रकार से होता है। तो दोस्तों जो भी छात्र PK Classes में फर्स्ट टाइम है, जो अभी भी PK Classes से नहीं जुड़े हैं, वह चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, साथ ही दोस्तों वीडियो को लाइक करें, जिससे आने वाले लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच सके। अब अकॉर्डिंग टू size, size के बेसिस पर यदि हम कंप्यूटर की बात करें तो आपका सबसे पहले जैसे कि ये सुपर कंप्यूटर, सुपर कंप्यूटर जो होता है ये सबसे ज्यादा शक्तिशाली और तेज चलने वाला कंप्यूटर होता है, जिसका उपयोग हम किसमें, रिसर्च के वर्क या मैथमेटिकल कैलकुलेशंस में करते हैं। मींस सुपर कंप्यूटर है ये सबसे शक्तिशाली और तेज चलने वाला कंप्यूटर होता है that used in research work and mathematical calculations, जिसका उपयोग हम रिसर्च या मैथमेटिकल कैलकुलेशंस में करते हैं। यह काफी महँगा आता है क्योंकि इसकी जो प्राइस है बहुत ज्यादा होती है, इसकी प्रोसेसिंग जो रेट होती है वो काफी तेज होती है, साथ ही ये मजबूत भी होता है। जैसे कि जगुआर, एग्जाम्पल के तौर पे यदि हम बात करें तो जगुआर जो है हमारा एक सुपर कंप्यूटर है। ठीक, सेकंड होता है mainframe computer. Mainframe computer super computer की अपेक्षा थोड़ा स्लो होता है, उससे थोड़ा कम फास्ट होता है, लेकिन मेन फ्रेम जो कंप्यूटर होता है यह इसमें हम multi programming, it is a multi programming, multi user and high performance computer. ये भी हमारा multi programming, multi user, multi user का मतलब एक से अधिक लोग इसको यूज कर सकते हैं, मल्टी यूजर्स, और इसका जो परफॉर्मेंस होता है काफी हाई होता है। It can manage the work load of more than 100 users at a time on the computer. ये जो मेन फ्रेम कंप्यूटर होता है वो 100 लोगों का वर्कलोड एक कंप्यूटर पे आपके काम के लिए या वर्कलोड के लिए एक समय में क्या कर सकता है, होल्ड कर सकता है, मैनेज कर सकता है किसी भी कंप्यूटर पे। तो मीन्स कितना शक्तिशाली होगा, आप सोच सकते हैं कि मेन फ्रेम कंप्यूटर जो मैनेज कर सकता है 100 लोगों का वर्कलोड एक समय में। It is mainly used in bank, railway, research centre, ticket booking etcetera. Means ये जो कंप्यूटर होता है मेन फ्रेम कंप्यूटर, ये आपको बैंकिंग सिस्टम में मिल जाएगा, क्योंकि बैंक में एक साथ हमारे 20 लोग 50 लोग काम कर रहे हैं एम्प्लॉय, तो सब लोग लागन है एक साथ, तो सभी के लोड को एक साथ वो मैनेज या मल्टी यूजर्स को यूज कर सकते हैं। इसका जो एग्जाम्पल है IBM 3000 सीरीज, जो हमारे मेन फ्रेम कंप्यूटर्स होते हैं वो IBM 3000 सीरीज जो है वो मेन फ्रेम के एग्जाम्पल हैं। ठीक, तो ये भी हमारा मेन फ्रेम कंप्यूटर है। इसका उपयोग बैंक में, रेलवे में, टिकट वगैरह जो हमारी बुकिंग होती है रेलवे में, वहाँ पे भी यूज होता है, रेलवे में अदर्स वर्क के लिए भी यूज होता है, रिसर्च सेंटर पे भी यूज होता है। डिफरेंट प्लेसेस पर हम मेन फ्रेम कंप्यूटर का उपयोग करते हैं। थर्ड होता है दोस्तों मिनी कंप्यूटर।
मिनी और माइक्रो, ये छोटी साइज और स्मॉल कंप्यूटर्स की कैटेगरी के होते हैं। तो it is also known as mid range computer. जो मिनी कंप्यूटर होता है इसको हम बीच की या मिड रेंज कंप्यूटर के नाम से भी जानते हैं, which is used by small industries and business. जो मिनी कंप्यूटर होता है इसका उपयोग हम स्मॉल इंडस्ट्रीज, छोटे-छोटे कारखानों में या हम अपने छोटे-छोटे व्यवसाय में उपयोग करते हैं। It is smaller than super and mainframe computer. यदि हम सुपर और मेन फ्रेम कंप्यूटर की बात करें तो उसकी अपेक्षा ये क्या होता है, छोटा होता है, स्मॉल होता है। ठीक, फोर्थ आपका जो है वो है micro computer. Micro computer also known as personal computer. जितने भी कंप्यूटर्स आप देखते हैं या जो आप यूज करते हैं, आपके घर में भी लैपटॉप है, लैपटॉप आपका माइक्रो कंप्यूटर है, लैपटॉप है, पाम टॉप है, डेस्कटॉप है, या आपका पर्सनल कंप्यूटर है या टैबलेट है, ये सभी हमारे माइक्रो कंप्यूटर की कहलाते हैं। Means tablet, laptop, desktop, personal computer, ये सारे हमारे किस प्रकार के कंप्यूटर हैं, माइक्रो कंप्यूटर हैं। तो it is also known as personal computer such as desktop, laptop, tablet, smartphone also, smartphone also micro computer. It is mainly contain microprocessor, central processing unit, memory storage area and input unit and in output unit. जो हमारे पर्सनल कंप्यूटर्स होते हैं इसमें मुख्य रूप से क्या-क्या होता है, एक तो आपका सीपीयू होगा, माइक्रो प्रोसेसर होगा, मेमोरी होगी, स्टोरेज एरिया होगा, इनपुट एंड आउटपुट यूनिट्स होंगी। यही नॉर्मली हमारे जितने भी tablet, laptop, desktop, palm top, ये जो हमारे पर्सनल कंप्यूटर्स कहलाते हैं उनमें लगे होते हैं। ठीक, तो ये जो हमारे कंप्यूटर्स हैं ये on the basis of size, size के आधार पर super computer, second mainframe computer, third आपका है मिनी और फोर्थ है आपका माइक्रो। ये चार नेम्स आपको याद रखना है किसमें, साइज के आधार पर। इसके बाद है अकॉर्डिंग टू डेटा हैंडलिंग। यदि हम डेटा हैंडलिंग के आधार पर बात करेंगे तो जो कंप्यूटर्स होते हैं वो हमारे तीन प्रकार के कंप्यूटर्स बनाए जाते हैं, analogue computer, digital computer and hybrid computers. Analogue computer जो होता है, analogue computer means it is used to measure physical quantity. Physical quantity को मेजर करने के लिए हम एनालॉग कंप्यूटर का उपयोग करते हैं, जैसे कि pressure, temperature, speed and voltage. हम देखते हैं जो स्पीडोमीटर है या जो थर्मामीटर है, ये जो होते हैं ये हमारे एनालॉग कंप्यूटर की कैटेगरी के होते हैं, इसको हम एनालॉग कंप्यूटर बोल सकते हैं। मींस इसमें जितनी भी फिजिकल क्वांटिटी है जिनमें वेरिएशंस होता रहता है कि प्रेशर आपका बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, लेकिन उसको हमको मेजर करना है कि कितना बढ़ रहा है।
टेम्परेचर आपका वेरिएशन हो रहा है किसी भी इंस्ट्रूमेंट का या किसी भी फर्नेस का, उसको मेजर करना है तो यहाँ पे जो कंप्यूटर का उपयोग किया जाता है वो हमारे एनालॉग कंप्यूटर कहलाते हैं, जो कि डेटा हैंडलिंग के बेसिस पे मैन्युफैक्चर किए जाते हैं कि आपके डेटा को कैसे मेजर करते हैं। आपकी किसी भी फैन की, किसी भी शाफ्ट की रोटेटिंग स्पीड को मापना है कि ये कितने आरपीएम से घूम रही है, तो सीधा आप उसमें टेकोमीटर्स को लगाओगे, टेकोमीटर्स आपकी स्पीड बता देगा। तो यहाँ पे जो डेटा हैंडलिंग है, सबसे पहले है एनालॉग कंप्यूटर, जिसका उपयोग हम करते हैं किसी भी फिजिकल क्वांटिटीज को मेजर करने के लिए, मापने के लिए, like pressure, temperature, speed, voltage, and it is equipped with measuring instrument, जो कि मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट के साथ क्या होता है, जुड़ा होता है। Example speedometer, thermometer. सेकंड है digital computer. It is a high speed programmable computer which can play out numerous mathematical calculations. जो आपका डिजिटल कंप्यूटर होता है, ये हाई स्पीड कंप्यूटर होता है, प्रोग्रामेबल, जो हम क्या करते हैं, play out numerous mathematical calculations, जिसका हम mathematical calculations and can store information, इस इंफॉर्मेशन को स्टोर करने में उपयोग करते हैं। It can do logical operations in addition to the basis arithmetic operations such as addition, subtraction, multiplications and division, etc. इसके अलावा it can do, ये इससे हम कर सकते हैं लॉजिकल ऑपरेशंस परफॉर्म कर सकते हैं, आपके जोड़ घटाना, गुणा करना या भाग देना, ये सारे वर्क हैं जो कि हम डिजिटल कंप्यूटर पर स्मूथली कर पाते हैं। थर्ड आपका होता है दोस्तों हाइब्रिड कंप्यूटर्स। हाइब्रिड कंप्यूटर्स जो है, it is made by combination of analog and digital computers. जो आपका एनालॉग एंड डिजिटल कंप्यूटर्स होता है, इसके कॉम्बिनेशन से जो बनता है वो कहलाता है hybrid computer. And it can measure physical quantity as well as count and used for scientific and medical uses. Means जो हाइब्रिड कंप्यूटर होता है, इसका उपयोग हम डिजिटल सॉरी फिजिकल क्वांटिटीज को मापने में उपयोग करते हैं, साथ ही इसको काउंट करने में या चेक करने में यूज करते हैं, जिसका उपयोग अक्सर हमारे साइंटिफिक या रिसर्च सेंटर्स में होता है या आपकी मेडिकल लाइन है जो उसमें मेडिकल फील्ड में किया जाता है। तो these are the computers on the basis of data handling. Third point होता है अकॉर्डिंग टू functionality या बेस्ड ऑन functionality. तो इसके आधार पर तीन होते हैं, एक आपका होता है सर्वर, एक होता है वर्क स्टेशन और थर्ड आपका होता है एम्बेडेड कंप्यूटर। आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.